आपका स्वागत है आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ केंदरी में जो बनने वाला रेलवे इस्टेशन का ये देखे ये रेलवे लाइन का काम चल रहा है जो रायपूर से आते हुए केंदरी तक जाएगा आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखेगा मैं बताऊंगा भ ये अभी देखे मैं खड़ा हूँ ये और ब्रीज के ऊपर खड़ा हूँ देके नीचे से रोड गाये जी दिनों में चाल होगा चुकि आगे में एक और और बीज बन रहा है उसके लिए भी गिट्टी नहीं बिशाया गया है जैसे वह और ब्रीज कंप्लिट हो जाएगा उसके बाद यहां गिट्टी डालने का काम भी स्टार्ट हो जाएगा अभी रैलेवे का काम बहुत तैजी से चल रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर यह गाडिया पूरी खड़ी हुए लगी हुए यहां पर और बीज का जो मैंने कहा हो चुके हैं तो अभी आगे और कुछ काम नहीं बाकिया अभी पुरा ब्रीज कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद यहां पर गिट्टी और रेलवे पटरी बिचाने का काम भी चाल हो जाएगा जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर ब्रीज में सट्रिंग का काम कर चल रहा है अब यह ब्रीज कुछी दिनों में घड़ा भी हो जाएगा यह गाडिया से अभी मूरून बिचाने का काम भी तेजी से चल रहा है वैसे तो यह 11 किलो मीटर लंबी पर योजना है यहां केंद्री तक जाएगा जो कि मंदीर असोसिप केंद्री तक जाएगा और यह आप देख रहे हैं यहां पर रेलवे स्टेशन बनने वाला जो कि मुक्तांगन के आसपास है जहां पर यह रेलवे स्टेशन बने गई यह मुक्त के इस्टेशन होगा नया रायपूर का जहां पर लोग बैट के यात्रा कर पाएंगे आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और सेयर करना ना बुले